आज के इस वीडियो के अंतर्गत देखिए, आज हम धातुओं के भौतिक गुण पढ़ने वाले हैं, जो कि बोर्ड एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आप इस प्रश्न को अच्छे से कंप्लीट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम पहले समझते हैं भौतिक गुण, ठीक है। क्या समझेंगे पहले? भौतिक गुण, ठीक है। भौतिक गुण क्या है? तो बाहर से दिखने वाले गुण, ठीक है। कहाँ से? बाहर से दिखने वाले गुण क्या कहलाते हैं? भौतिक गुण कहलाते हैं, ठीक है। भौतिक गुण क्या है कि जो बाहर से दिखने वाले गुण होते हैं उन गुणों को ही हम भौतिक गुण कहते हैं। जैसे कि ये पेन, ठीक है, ये पेन ये हमें बाहर से दिखने में कैसी लग रही है? बहुत ही अच्छी लग रही है, ठीक है। इसका रंग भी अच्छा है, इसमें जो डिज़ाइन है वो भी अच्छा है। तो ये क्या है? इसके बाहर के गुण है, यानी कि भौतिक गुण है। जैसे कि व्यक्ति, कोई पूछता है कि इस व्यक्ति के बारे में बताइए, ठीक है। व्यक्ति के बारे में यदि आप बताएंगे तो क्या बताएंगे? देखकर उसको पहले तो उसका रंग बताएंगे आप, ठीक है, कि वह सांवला है कि गोरा है, ठीक है। इसके बाद आप बताएंगे उसकी हाइट, ठीक है, उसकी ऊंचाई बताएंगे कि वह छोटे हाइट का है कि लंबी हाइट का है, ठीक है। इसके बाद में बहुत सी चीज़ है, उसका व्यवहार कैसा है, ठीक है, भोलापन है कि अधिक लड़ाकू है, समझ में आ गए। इसके बाद में चौथा बताएंगे आप कि वह व्यक्तियों के साथ कैसा व्यवहार करता है, ठीक है। तो ये क्या होंगे? उसके भौतिक गुण हो गए, यानी कि बाहर से दिखने वाले गुण। तो चलिए अब हम देखते हैं धातुओं के भौतिक गुण। तो धातुओं के भौतिक गुण क्या है? धातुएं होती है ये बहुत ही अधिक चमकदार होती है, ठीक है। तो इसका पॉइंट कैसे बनेगा कि धातुओं धातुओं में धात्विक चमक का गुण पाया जाता है, ठीक है। जैसे कि हो गई हमारी सोना और चांदी, ठीक है। देखिए सोना और चांदी देखने में ही बहुत ही अधिक चमकदार होती है, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं धात्विक चमक। तो धातुओं में धात्विक चमक का गुण पाया जाता है, पहला गुण हो गया। चलिए इसके बाद में दूसरा कि धातुएं कठोर होती है। कैसी होती है? धातु ये कैसी होती है? कठोर होती है, ठीक है। धातुएं कैसी होती है? कठोर होती है। जैसे सोना चांदी, लोहा ले लीजिए आप, ठीक है, देखा होगा आपने, ये अपने आप में बहुत ही अधिक कठोर होती है, ठीक है। इसके बाद में तीसरा पॉइंट है कि ये आघात वर्धता, ठीक है, आघात आघात वर्धता का गुण प्रदर्शित करती है। आघात वर्धता क्या है? तो जब हम धातुओं को पीटते हैं, ठीक है, पीटते हैं तो वहाँ चादर के समान फैल जाती है, तो यही आपका आघात वर्धता। तो ये गुण धातुओं में पाया जाता है। तो जब हम किसी भी धातु को पीटते हैं, ठीक है, पीटते हैं तो वहाँ चादर के समान फैल जाती है। तो तीसरा पॉइंट क्या है कि ये आघात वर्धता का गुण प्रदर्शित करती है, ठीक है। चलिए इसके बाद में हमारा चौथा पॉइंट कि इनमें अघा तन्यता, ठीक है, तन्यता का गुण भी पाया जाता है, ठीक है। किसका गुण पाया जाता है? तन्यता। तन्यता तो धातु को जब हम, ठीक है, खींचते हैं, खींचते हैं तो वह पतले तार में बदल जाती है, इसे हम तन्यता बोलते हैं। किसे बोलते हैं? तन्यता। कि जब हम धातुओं को खींचते हैं तो वह पतले तार के रूप में परिवर्तित हो जाती है, जैसे एल्यूमिनियम के तार। तो धातुओं में तन्यता का गुण भी पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद में पांचवा पॉइंट हमारा आखिरी पॉइंट रहेगा ये कि धातु या धातुएं आप बोल सकते हैं, धातुएं ऊष्मा और विद्युत की विद्युत की क्या होती है? सुचालक सुचालक होती है। ठीक है, सुचालक यानी कि धातुओं में करंट आता है, बिजली आती है। ठीक है, तो धातुएं ऊष्मा और विद्युत की सुचालक होती है। तो ये हमारे पांच पॉइंट धातुओं के भौतिक गुण के। ठीक है, चलिए एक बार और हम रिपीट कर लेते हैं। कोई सा भी पॉइंट यदि आपको कठिन लगा हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो धातुओं में धात्विक चमक का गुण पाया जाता है। ठीक है, दूसरा पॉइंट है धातुएं कठोर होती है। कैसी होती है धातुएं? कठोर होती है। आपने सोना चांदी और लोहा देखा ही होगा। ठीक है, वो बहुत ही कठोर होते हैं। इसके बाद में तीसरा पॉइंट कि ये आघात वर्धिता का गुण प्रदर्शित करती है। ठीक है, ये आघात वर्धिता का गुण प्रदर्शित करती है। तो जब हम धातुओं को पीटते हैं किसी भी वस्तु से तो वहाँ चादर के समान फैल जाती है। ठीक है, इसके बाद में हमारा चौथा पॉइंट कि इनमें तन्यता का गुण भी पाया जाता है। किसका गुण? तन्यता का। तन्यता, जब हम धातुओं को खींचते हैं, ठीक है, खींचते हैं तो वहाँ पतले तार के समान, तार के समान बदल जाती है। ठीक है, इसे हम तन्यता कहते हैं। तो धातुओं में तन्यता का गुण भी पाया जाता है। चलिए इसके बाद में हमारा पांचवा पॉइंट कि धातुएं ऊष्मा और विद्युत की सुचालक होती है। कैसी होती है धातुएं? ऊष्मा और विद्युत की सुचालक होती है। ठीक है, तो ये हमारे पांच पॉइंट कंप्लीट हो चुके हैं। आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लीजिए और अच्छे से अपनी नोटबुक में इन इस प्रश्न को कंप्लीट कीजिए। ठीक है, चलिए तो अब आपसे मिलते हैं हम अगले वीडियो में इसी तरह के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ।